ग्राम पंचायत बदनगड़ के गाँव घरवारी में गाँव के मुख्य रास्ते में जल भराव व कीचड़ से लोग परेशान हैं। ग्रामीणों ने ग्राम पंचायत में सरपंच को उक्त रास्ते से कई बार अवगत कराया है, लेकिन न तो ग्राम पंचायत ने ही इस रास्ते की कोई सुनवाई की है और न ही प्रशासन ने ध्यान दिया है। वहीं आपको बता दें कि माडेरा पुलिस चौकी से गाँव में आने वाला यह गाँव का मुख्य रास्ता है, जहाँ उमरा व सांवई होते हुए पूंछरी व गोवर्धन में परिक्रमा के लिए स्थानीय लोगों के अलावा बाहर के करीब एक दर्जन से अधिक गांवों के परिक्रमार्थी परिक्रमा देने जाते हैं। वहीं दूसरी ओर इस रास्ते से पैदल तो क्या बाइकों से भी निकलना दूभर हो रहा है। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि अभी बरसात भी शुरू हो जाएँगी, जिससे रास्ते से निकलना और भी मुश्किल हो जाएगा। इधर गाँव के युवाओं ने कीचड़युक्त व जलभराव के रास्ते की समस्या कई बार ग्राम पंचायत कार्यालय में सरपंच के समक्ष रखी, लेकिन अवगत कराने के बावजूद भी अभी तक कोई सुनवाई नहीं की गई है। अतएव ग्रामीणों ने रास्ते को ठीक कराने व साइडों में दोनों तरफ नाली निर्माण की मांग की है, जिससे गाँव के गंदे पानी के साथ ही बरसातों का पानी सहज ही निकल सके और ग्रामीणों सहित बाहर गांवों के राहगीरों को परेशानी से निजात मिल सके। Bureau report Ramanlal Goswami.